Welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब लोग? आई होप सब लोग ठीक ठाक होंगे। सो, आज की वीडियो में मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ। आइडिया है वो मैंने एक प्लाजो से क्रिएट किया है फुल ड्रेस बॉटम वियर भी अपर वियर भी अपनी बेबी के लिए। और ये ड्रेस आप फाइव से सिक्स ईयर बेबीज़ के लिए बना सकते हैं अगर आपके पास भी इस तरह का प्लाजो है। तो मैंने ये प्लाजो बहुत टाइम पहले ख़रीदा था बट मैं उसको किसी वजह से पहन नहीं पाई और वो ऐसे के ऐसे पड़ा हुआ था। तो मैंने सोचा क्यों ना फिर से इसको Reuse किया जाए और एक ब्यूटीफुल सा ड्रेस बनाया जाए। तो मैंने पहले इसको जैकेट बनाने के लिए सोचा, फिर मैंने सोचा चलो इसे कुर्ती बनाई जाए। बट मुझे समझ में आया चलो अपने लिए तो बहुत सारी चीज़ें बनाते हैं, क्यों ना आज एक आरू के लिए कुछ बनाया जाए। तो मैंने उसके लिए एक ड्रेस बनाया है।
तो मैं सबसे पहले क्या करना है, हमने इसके इलास्टिक को निकाल देना है। यहाँ से हमने कट नहीं करना है वरना ये पीस ना छोटा हो जाएगा। तो इलास्टिक को मैंने सिलाई उसकी निकाल के इलास्टिक को निकाल दी, जिससे कि दो इंच कपड़ा जो हमारे पास और आ गया इसमें। उसके बाद इसके सारी सिलाई खोल देंगे जहाँ जहाँ भी लगी हुई है। बहुत ईजिली इसकी सिलाई खुल जाती है क्योंकि जो रेडीमेड पीसीस होते हैं ना उनमें बहुत ही कच्ची सिलाई होती है। इस तरह से एक बार खोलोगे पूरा निकल जाएगा ये। तो मैंने इसके दोनों पैर को अलग कर लिया है। उसके बाद हमारे पास दो पीस ऐसे हो जाएंगे बड़े बड़े से, ये देखिए इस तरह से। और आप बड़े बड़े ऐसे पीसेस के या तो कुर्ती बना सकते हैं अपने लिए भी, ईज़िली बन जाती है कुर्ती अगर आप ज़्यादा फैटी नहीं है, नॉर्मल साइज़ का है तो आप बना सकते हैं इससे।
ये ब्लाउज पीस।
था तो चलो पहले ब्लाउज़ पीस बाद में यूज़ करेंगे। तो ब्लाउज पीस को मैं इसमें यूज़ करने वाली हूँ तो उसका यूज़ मैं आपको आपको पता चलेगा आगे। तो सबसे पहले हम इसके प्लाजो को कट कर लेते हैं। तो इस तो हम इस प्लाजो से एक छोटा बेबी प्लाजो निकालेंगे। तो उसके लिए हम मेज़रमेंट ले लेंगे जितना भी आपको प्लाजो चाहिए। तो मैंने यहाँ पे शॉर्ट प्लाजो बना रही हूँ मैं, थोड़ा सा मतलब एंकले लेंथ से भी थोड़ा सा ऊपर तक का। तो मैं यहाँ मेज़रमेंट ले रही हूँ ट्वेंटी फाइव पे। ट्वेंटी फाइव पे लेने के बाद यहाँ से पूरा मार्क कर लूँगी और कट कर लूँगी। दूसरे वाले पैर को भी हम ऐसे ही कट कर लेंगे इसके ऊपर रख के। अब ये हमारा प्लाजो कट हो गया है, इसकी स्टिचिंग करेंगे जैसे हम सिंपल अपना प्लाजो स्टिच करते हैं लाइक उसी तरह से। अभी हमारे पास जो ब्लाउज़ पीस है इससे हम बेबी का ड्रेस का योक पार्ट बनाएंगे। उसके लिए हम यहाँ से फोर फोल्ड करने के बाद जैसे भी हम कुर्ती के लिए अपना नेक कट करते हैं सेम वैसे ही इसको कट कर लेंगे।
कटिंग की जो क्लिप है वो मेरे से बाय मिस्टेक डिलीट हो गई है, तो सॉरी। तो मैं आपको यहाँ पे भी पूरा एक्सप्लेन करके बता देती हूँ कि मैंने इसको कैसे कट किया है। तो देखिए यहाँ पे शोल्डर पे बिल्कुल भी जॉइंट नहीं है, तो मैंने इस तरह से इसको फोल्ड किया ताकि जो भी फोल्डिंग वाला साइड है वो शोल्डर पे आए। उसके बाद ऐसे फोल्ड फोर फोल्ड किया एंड नेक एरिया कट किया और इसका आर्म होल कट कर दिया यहाँ से। इस तरह से कट होने के बाद इसके जो शोल्डर पे ना बिल्कुल भी जॉइंट नहीं आएगा, तो बेबी के लिए बहुत फिनिशिंग के साथ ये बनेगा, क्योंकि बच्चों के जो शोल्डर से अगर जॉइंट रहता है तो चुभने का भी रहता है उन लोगों को। तो मैंने इस तरह से इसको किया है। और जितना भी प्लाजो का ऊपर वाला साइड है, दोनों साइड उसके फ्रंट वाले पार्ट पे और बैक वाले पार्ट पे ज्वाइंट कर लेंगे एंड नीचे साइड से भी इस पर स्टिच कर देंगे। और इस ड्रेस को पूरा स्टिच करने के बाद आप देखेंगे कि कैसा बना है ड्रेस। तो ये ड्रेस फाइनली बन गया है, देख सकते हैं आप। ये देखिए मैंने इसमें बीच में थोड़ा सा स्ट्रिप दे दिया है जिससे कि ये हम इसको टाइट और लूज़ कर सकें। यहाँ पे दो इंच की पट्टी मैंने अंदर साइड से इसमें लगाई है और उसके बाद इसमें छोटा सा होल करके फिर मैंने इस डोरी को इसमें डाल दिया है और नीचे साइड से इस पर लाइनिंग लग गई है और नीचे साइड से भी मैंने इसमें सिलाई लगा दी थी। तो ये बहुत अच्छा सा टॉप मेरा बन गया है। लाइक आप इसे फ्रॉक की तरह भी पहन सकते हैं या शॉर्ट ड्रेस की तरह भी पहना सकते हैं बच्चे को। एंड इसके नीचे मैंने बॉटम के लिए ये बनाए हैं प्लाजो। आप देख सकते हैं प्लाजो से पूरा सेट ड्रेस का बन गया है। तो ये फाइनल ड्रेस बन गया है। आई होप आपको ये आइडिया अच्छा लगा होगा। यही था मेरा आज का वीडियो। आई होप आपको पसंद आया होगा। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप ये वाली वीडियो को एंजॉय कीजिए।